हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गैस में जैसा कि आप लोग को यहाँ पे production technology के चैप्टर थर्ड के बारे में बात करने वाला हूँ। यहाँ पे मिलिंग मशीन है। जैसा कि आपको नेक्स्ट क्लासेस में कुछ टॉपिक के बारे में बात किए थे, आज का टॉपिक है तो क्षैतिज मिलिंग मशीन क्या होती है और ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीन क्या होती है और क्षैतिज मिलिंग मशीन के अवयव कौन-कौन से होते हैं, इनके बारे में स्टेप बाय स्टेप जानकारी बताएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना है तभी आप लोग को समझ में आएगा। तो चलिए हम जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं क्षैतिज मिलिंग मशीन क्या होता है, यानी horizontal milling machine क्या होता है। ठीक है, अब यहाँ पे एक horizontal milling machine होता है और एक क्या होता है vertical milling machine होता है। इसमें दोनों में अंतर क्या होता है, तो यहाँ पे जो उसका जो कहने का मतलब मिलिंग तर्क होता है वो किस बेस से लगाया जाता है, क्षैतिज वाले में उसमें क्षैतिज मिलिंग तर्क होता है। बल्कि जो ऊर्ध्वाधर मिलिंग तर्क में क्या होता है आपका, तो ऊर्ध्वाधर मशीन मशीन में यानी जो ऊर्ध्वाधर मशीन में होता है क्या होता है आपका मिलिंग तर्क किस बेस से लगाया जाता है, तो आपका ऊर्ध्वाधर तर्क पर लगाया जाता है। ठीक है, चलिए हम देखेंगे यहाँ पे step by step. First topic आता है तो क्षैतिज मिलिंग मशीनें। अब यहाँ पे डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे, डिफिनीशन के माध्यम से देखने के बाद आपको एनिमेशन टाइप में दिखा दिया जाएगा, जिससे आप लोग समझ में जा सकते हैं। ठीक है, जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख रहे हैं फर्स्ट टॉपिक, एक क्षैतिज मिलिंग मशीन में एक क्षैतिज मिलिंग तर्क उपयोग किया जाता है। यानी कहने का मतलब है जिसका आरी होता है जिससे वो काटता है, ठीक है, अनावश्यक पदार्थ को, वो किस बेस से लगाया जाता है, तो आपका क्षैतिज मिलिंग, यानी कहते हैं कैसे लगाया जाता है, तो आपको क्षैतिज में लगाया जाता है। ठीक है, मिलिंग तर्क लगाता है। तर्क सुचारू प्रचालन के लिए मजबूत घर्षण रोधी बियरिंग में घूमता है। जो उसका बियरिंग होता है वो बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। ठीक है, तभी आपका क्या होता है जो आरी होगा, मतलब क्षैतिज मिलिंग मशीनें होती हैं उसी के बेस पे चलती हैं, मिलिंग कटर जिसे बोलते हैं। ठीक है, आगे देखेंगे मिलिंग कर्तक को माउंट करने के लिए यानी घूर्णन करने के लिए तर्क शीर्ष के अंदर और बाहर टेपर के साथ प्रदान किया जाता है। यानी कहने का मतलब है कि जो आपका जो मिलिंग कटर्स यूज कहाँ किए जाते हैं आपके बेयरिंग में, और बियरिंग किस प्रकार से लगाया जाता है, यानी कहने का मतलब है जो शीर्ष तर तर्क शीर्ष होता है वो अंदर और बाहर की ओर दोनों तरफ क्या होता है आपका कुछ टेपर मॉडल होता है, टेपर के आधारित होता है। ठीक है, आगे देखेंगे तर्कों को घूर्णी गति मुख्य ड्राइव द्वारा या सोपनी शंकु द्वारा पुली ड्राइव या गियर ड्राइव के माध्यम से प्रदान की जाती है। यानी कहने का मतलब है जो आपका कटर हो गया वो किस बेस से घूर्ण घूर्णन करता है, किस सादे माध्यम से किया जाता है, तो आपका सोपनी शंकु के माध्यम से या फिर पुली के माध्यम से या फिर ड्राइव के माध्यम से या फिर गियर ड्राइव के माध्यम से उसे चलाया जाता है, यानी घूर्णन गति कराया जाता है। ठीक है, आगे देखेंगे, आधुनिक मशीन गियर ड्राइव के साथ प्रदान की जाती है और जिन्हें उन्हें सरल रूप नियंत्रण द्वारा गति की एक बड़ी भिन्नता प्राप्त करने में सक्षम हो गई। ठीक है, पहले क्या होता था, आपका पट्टे के माध्यम से चला जाता था, फिर उसके बाद पुलियों के माध्यम से, फिर उसके बाद आकर आगे आपका गियर के माध्यम से। जो आधुनिक युग में सबसे ज़्यादा प्रयोग किए जा रहे हैं तो आपको गियर के माध्यम से ही प्रयोग किए जाते हैं। ठीक है, तो I hope guys यहाँ पे आपको क्षैतिज मिलिंग मशीन का डिफिनीशन एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। इसका यूज़ कहाँ किए जाते हैं, तो आपका अनावश्यक पदार्थ को काटने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब इसमें मिलिंग मशीन है तो एक ही कार्य कर, कार्य करता है ना, तो यहाँ पे किस बेस से उसे वर्गीकरण किया गया, यानी कहने का मतलब इनके प्रकार कौन कौन से होते हैं। आपको क्षैतिज मिलिंग हो गया, ऊर्ध्वाधर मिलिंग, तो ये क्यों किया गया, तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि आपका जो क्षैतिज टाइप पे क्षैतिज कारखंडों को करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो क्षैतिज मिलिंग मशीन का, और ऊर्ध्वाधर कारखंडों को कार्य करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीन। यानी कहने का मतलब है इनका ऑपरेशन करने के विधि पर इनका मशीन का वर्गीकरण किया गया। ठीक, अब आगे देखेंगे यहाँ पे फिगर दी, जैसा कि आप horizontal milling machine का दिखा पा रहे हैं। अब यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, इसे एनिमेशन टाइप में कर देते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये क्या आपका कटर लग गया। ठीक है, अब कटर के माध्यम से चलाया जा रहा है, और कटर क्या होता है, जब ये आपका कारखंड लगाया जाता है, यहाँ पे कारखंड लगाने के बाद क्या होता है, आपका कुछ टाइप में घूर्णन करने लगता है, और घूर्णन करने के बाद अनावश्यक पदार्थों को काटा भी जा सकता है या फिर पदार्थ को दो भागों में भी काटा जा सकता है। ठीक है, किसके माध्यम से, तो आपका horizontal, horizontal milling मशीनों के माध्यम से। ठीक है, जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपका ये क्या हो गया, आपका कटर हो गया। ठीक है, ये कटर हो गया आपका, और ये भी कटर हो गया। ठीक है, अब ये दोनों प्रकार से, ये क्या आपका फ्रंट व्यू है और ये क्या आपका साइड व्यू से दिखाया गया। ठीक है, ठीक, I hope guys यहाँ पे आप लोग को दोनों टॉपिक यानी कहने का मतलब है जो horizontal milling machine हो गया एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। अब यहाँ पे बात करें तो इसके पार्ट कौन कौन से होते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं ओवर रैम हो गया, ठीक है, जिसके आवरण से यानी सारा प्रोसेस ढका रहता है, और अर्बर ब्रेकर यानी जिनके माध्यम से क्या होता है आपका जो कटर हो गया, ठीक है, मिलिंग कटर होता है, उनके माध्यम से क्या होता है आपका फिक्स किया जाता है, ठीक है, जिनके माध्यम से उसे लगाया जाता है। अब ये क्या होता है आपका कटिंग टूल्स हो गया, ठीक है, मिलिंग कटर जिसे बोलते हैं। अब ये मशीन वाइस क्या होता है, जिसके माध्यम से क्या होता है कारखंड को पकड़ा जाता है, ठीक है, क्या कर दिया जाता है तो आपको कारखंड को पकड़ा जाता है। अब नेक्स्ट आते हैं तो क्रॉस ट्रेवल्स हैंडल, ठीक है, जिनके माध्यम से क्या किया जाता है कारखंडों को आगे पीछे स्लाइड किया जाता है, ठीक है। निकल का होता है मतलब कारखंडों को, यानी कहने का मतलब जो उसका क्रॉस ट्रांसवर्स और हैंडल होता है उनको सहारने के लिए भी प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे वर्टिकल ट्रांसवर्स हैंडल, ठीक है, जिनके माध्यम से क्या होता है आगे ऊपर नीचे भी किया जा सकता है, ठीक है। यानी कहने का मतलब जिसे इसे ऊपर नीचे भी किया जा सकता है और इनको क्या किया जाता है आगे पीछे भी किया जा सकता है, ठीक है। I hope guys यहाँ पे आप लोग को ये horizontal milling machine क्या होती है, इसका डिफिनीशन और इसका फिगर के माध्यम से एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट बात करें यहाँ पे तो नेक्स्ट टॉपिक आता है ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीनें क्या होती हैं। अब यहाँ पे ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीन में क्या देखेंगे, यहाँ पे डिफिनीशन के माध्यम से देख पा रहे हैं कि एक ऊर्ध्वाधर मशीनों में एक मिलिंग तर्क को कहाँ पे लगाया जाता है, तो मिलिंग तर्क किस बेस से लगाया जाता है, तो आपका ऊर्ध्वाधर बेस पे लगाया जाता है, ठीक है। ठीक, आगे देखेंगे जो मिलिंग शीर्ष पर ऊर्ध्वाधर रूप से लगाया जाता है, यानी कुछ आपका कुछ इस प्रकार से लगाया जाता है, ठीक है, खड़ी। तो यहाँ पे आपका घूर्णन गति मतलब कटर लगाया जाता है और कटर के नीचे कारखंड प्रवेश कराया जाता है, जिनके माध्यम से क्या होता है कारखंड पे ऑपरेशन किया जाता है, ठीक है। आगे देखेंगे मिलिंग शीर्ष पर डिग्री में प्रदान किया जाता है, यानी कहने का मतलब है जो मिलिंग कटर्स का आ, मशीन का प्रयोग कर सकते हैं, कारखंड में कुछ एंगल के माध्यम से ऑपरेशन किया जा सकता है, ठीक है। आगे देखेंगे पैमाने पर भी होता है, मिलिंग शीर्ष पर कितनी भी तिरछी स्थिति में घुमाया जा सकता है। इस मशीन का निर्माण ड्राइव तर्क दिशा को छोड़कर एक क्षैतिज मिलिंग मशीन के समान ही है, यानी कहने का मतलब है केवल एंगल को ही, यानी कहने का मतलब है यहाँ पे किसी भी कारखंड को किसी भी कोण पर इसे घुमाकर ऑपरेशन किया जा सकता है और बाकी वाला प्रोसेस क्या होता है आपका, तो क्षैतिज मिलिंग मशीन के माध्यम से ही होता है, ठीक। आगे देखेंगे इस मशीन का उपयोग आमतौर पर दंड मील कर्तक के साथ एंड मील कार्य और सपाट सतहों को उत्पादन के लिए किया जाता है। यानी कहने का मतलब है इसमें जो आपका एंगल के माध्यम से कारखंड पर उपयोग किया जाता है या फिर आपका सपाट सतहों, यानी कहने का मतलब समतल सतहों पर ऑपरेशन करने के लिए किया जाता है। किसका प्रयोग, तो ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। I hope guys यहाँ पे आपको ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीन का डिफिनीशन एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। अब यहाँ पे बात करें तो आपको फिगर जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, अब यहाँ पे आपको फिगर में चलिए दिखाता हूँ। एनिमेशन टाइप में आप देख पा रहे हैं ये क्या हो गया आपका, इस पे क्या होता है आपका कारखंड में फिक्स कर दिया जाता है, ठीक है, आपका कारखंड। और ये जो नीचे दिख रहा है आपका यहाँ से यहाँ पे जो आपका ये दिख रहा है काले पदार्थ का, इसमें क्या होता है आपका कटर यूज कर लिया जाता है, ठीक है, जिससे क्या होता है आपका ये यहाँ पे हम एनिमेशन टाइप में दिखा दूँ आपको, ये क्या है आपका बीच बीच में देख रहे हैं आपका घूर्णन गति कर रहा है, ठीक है। और इनके माध्यम से क्या होता है इसको ऊपर नीचे किया जा सकता है और इनके माध्यम से क्या किया जाता है इनको भी ऊपर नीचे किया जाता है, जैसा कि आप लोग को क्षैतिज मिलिंग मशीनों में दिखाया गया।
अब यहाँ पे क्या होता है आपका ये वाला पार्ट इस ये वाले हैंडल से क्या होता है इसको आगे पीछे कराया जा सकता है, और ये वाले पार्ट से क्या होता है इसको ऊपर नीचे कराया जा सकता है। यानी कहने का मतलब है जो आपका बेड हो गया ये ऊपर नीचे करा जाता है, ठीक है। और ये का जो आपका कटर लगा है यहाँ पे कारखंड पे ऑपरेशन करने के लिए ये प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आई होप गाइस यहाँ पे आप लोग को क्षैतिज मिलिंग मशीन और ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीन एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है, जैसा कि आप इसके माध्यम से देख पा रहे हैं तो मिलिंग क्षैतिज मिलिंग मशीन के मुख्य भाग कौन कौन से होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पहला देखेंगे आधार बेस, जिस पर क्या होता है आपका सभी पार्ट मिलिंग मशीन के जिस पर सभी पार्ट क्या होता है आपका फिक्स किया जाता है, ठीक है, लगाया जाता है। नेक्स्ट बात करें तो घुटना, नीकी जिसे बोलते हैं, नींव बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये आपका क्या हो गया आपका यहाँ पे सेकंड वाला टॉपिक कहाँ दिख रहा है आपका नी, जैसा कि आप लोग को घुटना जिसे बोलते हैं, यहाँ पे ओवर आर्म हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं जैसा कि आप लोग को बेस हो गया, ओवर आर्म हो गया, स्पिंडल हो गया, कटर हो गया, टेबल हो गया, सैडल हो गया, इलिवेटिंग स्क्रू हो गया, नी हो गया, कॉलम हो गया, अर्बर हो गया, अर्बर स्पॉट हो गया, ठीक है। यहाँ पे आपको जितने भी टॉपिक दिखाए गए हैं यहाँ पे जैसा कि आप लोग को क्रमांक भी डाल दिया गया है। फर्स्ट आपका बेस, जिनके माध्यम से जितने भी पार्ट दिखाए गए हैं ये सभी पार्ट क्या होते हैं आपका फिक्स किए जाते हैं। अब नेक्स्ट बात करें ओवर आर्म क्या होता है। ओवर आर्म क्या होता है आपका, जैसा कि आप लोग को जिसके माध्यम से क्या होता है इसे इसे सहारा देखा जाना मतलब ऊपर से आवरण चढ़ाया जाता है। नेक्स्ट आपका स्पेंडल, स्पेंडल यहाँ पे दिखाया गया आपका, जैसा कि आप लोग को इसे क्या होता है घूर्णनगत कराने के लिए ये जो कटर लगाए जाते हैं इसको घूर्णन कराने के लिए किसका प्रयोग करते हैं तो आपका स्पेंडल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो कटर, कटर का क्यों प्रयोग किया जाता है, कारखंड को काटने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है तो आपका टेबल। अब टेबल कहाँ दिखा गया आपका, जो यहाँ पे आपको नेक्स्ट नेक्स्ट आता है यहाँ पे फाइव वाला पेपर टेबल। टेबल क्या होता है कारखंड को पकड़ने के लिए, यानी कहने का मतलब स्थिर करने के लिए तो उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात करें सैडल, अब सैडल का प्रयोग किया जाता है जिसको आधे में वाले कारखंड को सही रूप से सटीक रूप से फिक्स किया जा सके, ठीक है। नेक्स्ट बातें करते हैं तो एलिवेटिंग स्क्रू, जिनके माध्यम से क्या होता है कारखंड को कसा जाता है। नी, ये आपका जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं जिनके माध्यम से क्या होता है आपका यहाँ पे ओवर आर्म लगाया जाता है और क्या होता है आपका कटर भी फिक्स कराया जाता है। कॉलम, कॉलम भी देख पा रहे हैं जैसा कि आप लोग को अरबर हो गया, अरबर देख पा रहे हैं जैसा कि आप लोग को अरबर देख पा रहे हैं यहाँ पे, जिनके माध्यम से क्या होता है आपका कटर फिक्स की जाती है। अर्बर सपोर्ट, अर्बर सपोर्ट का प्रयोग कहाँ किया जाता है, जैसा कि आप लोग को यहाँ पे ओवर आर्म में, ओवर आर्म के माध्यम से क्या होता है अरबर क्या होता है फिक्स किया जाता है ना, ठीक है। तो आई होप गाइस यहाँ पे जो horizontal milling machine के एलिमेंट्स अवयव होते हैं एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। अब यहाँ पे एग्जाम के बेस पे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं कि horizontal milling machine के कौन-कौन से अवयव होते हैं, इनको फिगर सहित दर्शाइए। मुख्य पार्ट कौन-कौन से होते हैं इनके फिगर सहित दर्शाना है। तो आई होप कि आप लोग को फिगर यही बता देना है, बना देना है और बनाने के बाद जितने भी पार्ट होते हैं मुख्य मुख्य ये सभी पार्ट को लिख देना है, ठीक है।
तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।